ये मारे सामने खड़ी है royal enfield की तरफ से आने वाली classic 350 वैसे तो royal enfield की काफी सारी bikes आती है hunter, interceptor, meteor और भी बहुत सारी bikes बट ये है royal enfield की most selling यानि की classic 350 ये वीडियो हमारी चैनल की थोड़ी से लगने वाली है क्योंकि पहली वीडियो हम बात करने वाले है, आपको यह वाली वीडियो मेरे हम कमेंट गरहे हम जरूरूर के गलता है अगर इस पर अच्छा का से रिस्पॉंज देखने के लिए मिलता है तो हम और भी ऐसी वीडियो बनाएंगे वैसे तो मैं आपको बता दू यह मेरी खुद की गाड़ी है और इसको लिए मेरे को एक से डेड़ साल हो चुका है आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या इसको लेना वर्थ हिट होता है क्या इसकी सर्विश कौस आती है क्या यह गाड़ी बट वीडियो को उसके लिए आपको लास तक देखना पड़ेगा और ऐसी मसमस वीडियो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एक बर जरह नहीं से जानते हैं कि उनके क्या व्यूज है रॉयल इंफिल को लेकर यह हमारे चैनल का दूसरा चेहरा अग क्यां खालता है तो डैली अफिक बाइक कीशित यार। बहुत उसके लिए आप लॉंग को नहीं कर सकते हो लोकल फॉन भी टीकिर हमारे यह मारे जिक्तर अने सभाण के लिए नहीं हो ताहिए व्युक्स यह दिखते हैं। सब्सक्राइब करो वैसे तो मैं आपको बताऊं इस बाइक को मैं पूरे 10,000 किलोमेटर चला चुका हूं इससे काफी लंबी लंबी ट्रिप समने हमारी है इंदोर से पूरे जैसे इतना चूर क्षा हूं तो जैसे भाई ने बदा उत्या पूरी पर शिरॉप रहा है इसा बड़ियो के साथ बहुत अच्छा तूर रहा तो मेरे परसनल उपीनियन में इस गाड़ी में काफ यादा कमफर्ट है अगर आपको लॉंग रन मानना है अगर आपकी लॉंग ड्राइव है मतला आपको बहुत दूर दूर जाना होता है तो आपके लिए बढ़िया गाड़ी रहने वाली है अब बहुत लोग इसके ना सबसे पहले मेरा दिल या फिर केटियम लेने का ठीक है बस एक पॉइंट के चक्कर में बाइने केटियम कैंसिल कर जी बिल्कुल अपने लेकिन बाइक अच्छी है बैटर है तो एसी वाद निया केटियम बुरी वाहत है लेकिन अब बात कर लेते हैं यह गाड़ी माइलस कितना देती है देखो इसका ओडो में तो कुछ दिखाती नहीं है यह इतनी एडवांस नहीं है रफ और टफ फीचर जो चीए वह मिल जाते हैं पहले वाली में तो इसका फ्यूल टैंक भी नहीं मिलता था कितना पेट्रोल बचा है अंदाज वासे चलती थी गाड़ी मतलब वह यह ना पुराने वाले फील को मेंटेन करना चाहती है रॉयलेंट फील्ट मैं आपको पता से चला होगी गाड़ी को तो 35-36 का तो दे देती है एवरेज हाईवे के ऊपर बट सिटी के अंदर तो काफ यादा कम मिलता है बुलेट के अंदर यही कोई 30-32 का एवरेज दे देती है बात करें इसके मेंटेनेंस कोस्ट की तो इसकी सर्विस कोस्ट है एक बार में जो नॉ अब हुआ क्या था जो ने की बुलेट थी उसमें क्या हुआ था इसका ने एक सेंसर में प्रोब्लम आ गई थी थो प्रॉब्लम कैसे आई थी कैसे आई थी वह बतायागा नैन आई ऐसे नहीं आई थी अपने आप आ गई उसकी फीचे बहुत बड़ी कहानी है कहानी है कि मेरे पापा आरीज भार से मैंने आपको बताई कि द्यूटी भाहाप वह आ रहे थे वाप पीचे वह आ पर भाई घ अगर आपको बता दू स्प्लेंडर के साथ और फोटो निये मेरे पास नहीं तो मैं आपको दिखा था स्प्लेंडर ना दो तुकड़ों मा अल्मोस्ट बढ़ चुकी थी जो स्प्लेंडर थे वाई स्प्लेंडर पे तीन बंदे बैठ रखे थे और तीनों बहुत जाता सीरिय स्प्लेंडर तो गई थी बल्कि बुलट की चेसी में भी काफी आदा दिक्का दे आई थी इतने खदनाक एक्सिदेंट के बाद भी जो ड्राइवर थे यानिकी नेन के पापा उनको जादा कुछ भी नहीं हुआ इससे आप बुलेट की बिल्ड क्वाल्टी का पता चलवा सकते लगा सकते हो भाई पूरा पूरा लोहा मिलता है इस गाड़ी के अंदर यही इस बादी की बहुत बड़ी स्पेशल्टी है इस गाड़ी की इसले करी थी भाई उसके अंदर ने एक सेंसर की दिक्कत आ गई थी अब वह सेंसर ना हमारे आसपास लोकालिटी में कई मिला नहीं वैसे तो आगे जाके में सिटी जो है दरदू वहां पर मिल गया था उसके बाद ठीक हो गई थी गाड़ी पूरी अच्छी तरीके से हो च अब सोचे सकते हो आप डीसेल वेल्यू कितनी खतरनाक है और वैसे वी डेड़ साल हो चुके थे उस वाली बुलेट को भी और मैंने तो फिर भी दस जारी चलाई है वो चल गी थी ऑल्मॉस्ट बीसेजार किलोमेटर अब यह तो कही आज से भाई तीन साल पहले की बाद हमन अब यह नहीं आए और भगवान कर आगे आए भी ना लेकिन एक जो मेरे को नेगटिव लगता है वह इसके फीचर्स भाई अभी नेगटिव भी हो सकते है पॉजिटीव भी हो सकते है क्योंकि वाइए और फीचर्स ना होनी के वैसे यह थोड़ी सीज की नेगटिव भी नॉर्मल अब यह दिया हुए और यहां पर हमको मिलते हैं यह नॉर्मल वाला ओडो मेटर यह हमारी ट्रिप वन ट्रिप टू और यह टाइम वगरा तो आपने अपने पावर मिलती है यह रेशिंग वगरा नहीं है मैं आपको बताता हूँ 80 km तो यह अराम से लिए जाती है 80 km स्पीड में हाँ ज़्यादा स्पीडिंग अगर आप सोचते हो कि 120-140 बाइक बना दोगे वह पॉसिवल नहीं क्योंकि यह टूरिंग बाइक है आप बहुत प्यारे लगोगे इसको पर वाई अल ओवर अगर बात करी जाए काफी अच्छी फील है इस गाड़ी की पीछे की पीछे की पीविलियन सीट्स पी आप लिए ली चेक आउट कर सकते हो काफी आता है इसके अंदर बैठना और काफी कमफोर्ड भी रहता है जो के ट अगर आपको अच्छी लगी ना ऐसा कंसेप्ट अगर आपको अच्छा लगा ऐसा कंसेप्ट तो और भी बताना क्योंकि हमारे माइन में बहुत सी चीजे चल रही है अगर आप इस वीडियो पर अच्छा रिस्पॉंस देखने के लिए मिलता है ऐसी वीडियो और भी आपक तक के लिए स्टे और समस्टे सेफ बाबाई